Well, organic chemistry यूँ तो ऐसा समझा जाता है कि कितना डिफ़िकल्ट है। आई थिंक uh, इसे डिफ़िकल्ट और सिंपल बनाता है वे ऑफ लर्निंग, है ना। हम इसे कैसे पढ़ रहे हैं, किस तरह समझ रहे हैं चीज़ों को, ये बस इतनी ही चीज़ें हैं जो इसे डिफ्रेंशिएट करता है कि केमिस्ट्री का ये जो ब्रांच है बहुत कॉम्प्लेक्स है, बहुत ह्यूज है, डिफ़िकल्ट टू फेस है। एक्चुअली में ऐसा नहीं है। अगर हम एक सिस्टमेटिक स्टडी करें तो हम ये समझ पाएंगे कि केमिस्ट्री का ये ब्रांच कितना ज़्यादा ट्रुथ है, कितनी मतलब प्रैक्टिकल बेस्ड लर्निंग है इसमें चीज़ों को समझने के लिए। तो आज का ये जो वीडियो सेशन है ये शुरू हो रहा है सिर्फ इस चीज़ के लिए कि Organic Chemistry जो केमिस्ट्री का बहुत बड़ा सेगमेंट है, एलेवेंथ ट्वेल्थ नीट जेई में एक मतलब बहुत ज़्यादा वेटेज रखने वाला पोर्शन है केमिस्ट्री में, तो इस चीज़ को हम बहुत डीपली चीज़ों को समझने वाले हैं और फिर वो चीज़ें इसी लेवल पे क्लियर होंगी। थोड़ा हिस्ट्री को समझते हुए ये समझते हैं कि Organic Chemistry में हम चीज़ों को क्यों पढ़ रहे हैं, क्या ज़रूरत है। अगर मैं फैक्ट की बात करूं तो Organic Chemistry अभी तक ऑफिशियली इसका कोई ट्रू डेफिनेशन नहीं है। ये क्यों नहीं है, ये आपको इस वीडियो के लास्ट सेशन में समझ में आएगा कि किस तरह चीज़ें, क्योंकि मैं अभी आपको explain कर दूं बिना वो सारे रीजंस दिखाए और बताए तो चीज़ें उतना क्लियर नहीं होगा। तो सबसे पहले ये समझते हैं कि what is the purpose, why we study organic chemistry. तो इसके मैं एक छोटा ओवरव्यू दूं तो चूंकि organic chemistry it means what, आज के डेट में it's what, it's a carbonic और कार्बन बेस्ड compound है, कार्बन बेस्ड compound. और अगर मैं इन कार्बन बेस्ड compound को स्टडी करने लगूं तो खुद आप खुद को देख लीजिए, क्लियर। अगर आप खुद को देख रहे हैं तो 18.5% आपकी बॉडी में कार्बन है बाय मास, मतलब आपका जितना मास है उसका अगर 18.5% निकाल लिया जाए तो इतना तो आप सिर्फ कार्बन और कार्बनिक compound से बने हुए हैं। और अर्थ की बात करें या फिर किस यूनिवर्स की बात करें तो हालांकि ये हमारी बॉडी में सेकेंड मोस्ट है कार्बन की अगर हम बात करें तो कार्बन जो हमारी बॉडी का सेकेंड मोस्ट कंपोजिशन है, फॉलोड बाय ऑक्सीजन। ऑक्सीजन जो है सबसे ज़्यादा अबंडेंट है हमारी बॉडी में। इसी तरह यूनिवर्स की बात करें तो फोर्थ पोजीशन पे आता है, फोर्थ पोजीशन, इतना ज़्यादा अबंडेंसी है फोर्थ पोजीशन में। ये हमारे यूनिवर्स में अगर हम देखें इस चीज़ को तो फोर्थ पोजीशन पे आता है, followed by hydrogen, uh, followed by hydrogen, similarly, uh, helium and, and then oxygen and then carbon, carbon.
तो चूंकि इसका कंपोजिशन जो है, इसका जो कंपोजिशन है चीज़ों को बनाने में, ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस में, तो ये बहुत ज़्यादा है, तो इसे ईजिली इग्नोर नहीं किया जा सकता। इसमें स्टडी बनता है, इसमें रिसर्चेस बनते हैं, इसमें कंपाउंड्स का एनालाइज होना चाहिए। तो होप सो कि चीज़ें यहाँ पे क्लियर है कि हम कार्बनिक कंपाउंड या ऑर्गेनिक मतलब केमिस्ट्री का वो ब्रांच जहाँ पे कार्बन बेस्ड कंपाउंड को हम डील करते हैं, जिसे हम Organic Chemistry कहते हैं, तो इसे पढ़ा जाना चाहिए और उतनी ही क्लैरिटी होनी चाहिए चीज़ों को फर्दर रिसर्च के लिए। खैर, थोड़ा पास्ट से जाते हैं और चीज़ों को समझते हैं कि organic compound की हिस्ट्री क्या रही है। अगर हम बहुत पहले जाएं, इन द ईयर ऑफ, मतलब इससे जो बैक डेटेड हैं लाइक सेवनटीन एंड जो टाइम के due to course of time जो चीज़ें बदली हैं, उनमें से सबसे पहले नाम आता है लेमड़ी का। लेमड़ी एक्सप्लेन करते हैं कि जो भी चीज़ें आप चलती फिरती देख रहे हैं जिसमें थोड़ा भी नेचुरल मूवमेंट जैसी एक्टिविटीज अगर आपको दिखती हैं, तो वो चीज़ें जो है organic compound हैं। या उन्होंने उसे ये नहीं बताया, क्योंकि उस वक्त साइंस इतना डेवलप नहीं था, इतना एडवांस नहीं था, रिसर्चेस इस लेवल पे नहीं होते थे जितना आज के लेवल पे होता है। तो लैमड़ी का बस एक सिंपल विजुअल डिफ्रेंशिएशन था कार्बनिक और सॉरी ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक कंपाउंड को लेकर। वो ये कहते थे कि अरे चीज़ें मतलब प्लांट हैं, धीरे धीरे ग्रोथ कर रही है, स्लोली उसमें ग्रेजुअल ग्रोथ हो रहा है, इसी तरह ह्यूमंस में, इसी तरह दूसरे लिविंग स्पीसीज में। तो वो कहते थे कि अच्छा ये organic compound से मिलकर बने होंगे, और जो नहीं करते like water, winds and so many table chairs and all, ये सारी चीज़ें जो है, ये उन्होंने उसे कहा कि अच्छा ये सारे इनऑर्गेनिक कंपाउंड हैं। लेमड़ी को फॉलो करते हुए फिर लवाइजर आए, उन्होंने सेम थ्योरी दिया, रिलेटेड थ्योरी दैट उन्होंने ये जो थ्योरी दिया था, इवन लवाइजर का नाम इन्हें फादर ऑफ केमिस्ट्री भी कहा जाता है। तो इनके अकॉर्डिंग ये था कि चीज़ें जो हैं वो सारी चीज़ें ऑर्गेनिक हैं जो कि लिविंग हैं, दैट सिंपल। अब इनके अकॉर्डिंग लिविंग चीज़ें तो सिर्फ दो चीज़ें हैं, एक तो आपके प्लांट्स हो जाएंगे और दूसरे हो जाएंगे एनिमल्स। एनिमल्स में मैं दोनों ही की बात कर रहा हूँ, माइक्रो ऑर्गेनिज्म जिसे हम हमारी नेकेड आई से नहीं देख सकते, और एक है मैक्रो ऑर्गेनिज्म जिसे हम और आप अपनी नेकेड आई से देख सकते हैं, जैसे हम और आपके लिए लाइक स्नेक, डॉग एंड ऑल। तो इनके कहने थे कि जिसमें ये लिविंग एक्टिविटीज और जिसमें ये लाइफ प्रोसेसिंग हो रहा है, लाइफ प्रोसेस हो रहे हैं, जिसमें प्रोसेस मतलब variety of process like expiration, excretion, circulation and all, तो ये सारी जो चीजें हैं ना organic compound हैं, और ये organic compound से मिला हुआ एक कंपोजिशन है, जबकि दूसरी चीजें वो organic compound से नहीं है। लवाइजर इन चीजों को कुछ ऐसे समझते थे।
लवाइजर को फॉलो करते हुए फिर बर्जीलियस आते हैं इन द ईयर ऑफ 1823। इनकी थ्योरी बहुत फेमस है और जितनी फेमस है उसी तरीके से ये फ्लॉप भी होते गई टाइम के साथ साथ। मैं Organic Chemistry की बात कर रहा हूँ, हालांकि बर्जीलियस का दूसरा भी है chemistry में, दूसरे लाइक एलिमेंट्स के सिंबल में भी इनका बहुत अच्छा कंट्रीब्यूशन है, लेकिन फिलहाल हम Organic Chemistry की बात करते हैं। तो Organic Chemistry में बर्जीलियस ऐसा मानते थे, इन्होंने जो थ्योरी दिया था वो थ्योरी था विटलिज्म, थ्योरी ऑफ विटलिज्म। इनका ये मानना था कि कोई एक नेचुरल फोर्स है, है ना, कोई एक फोर्स है जो कि किसी भी organic compounds को डिफाइन करेगा, मतलब, और वो कहते थे इस चीज को, इस थ्योरी को उन्होंने सिंपली ऐसे कहा, like the substances which has a natural power, natural tendency to grow, to move, to all the kinds of related life process activities is termed as, uh, you know, organic compound. Uh, the organism or the species which is made up of all this compound is said to be is a organic compound or organic species. तो ये उनका एक अलग ही तरीका था इन चीजों को explain करने का। ये थ्योरी उन्होंने 1807 में इन्होंने इस चीज को इंट्रोड्यूस कर दिया, लेकिन स्लोली स्लोली जैसे ही साइंस डिस्कवर होते गया, रिसर्चेस एक अलग लेवल पे आने लगे, तो चीजें बदलने लगी। इनका एक्चुअल में मतलब इस थ्योरी का डाउनफॉल होने लगा, थ्योरी ऑफ विटालिज्म का डाउनफॉल होने लगा जब 1823 में वोलर आए, फ्रेडरिक वोलर, है ना, फ्रेडरिक वोलर इन 1823 में। इन्होंने मेनली सबसे पहले, हालांकि आप ये सोच रहे होंगे कि सर ये तो 1828 में हुआ होगा, लेकिन मैं आपको थोड़ा समझाता चलूं। 1823 में जब उन्होंने बर्जीलियस के इस डेफिनेशन को देखा, समझा, हालांकि मैं आपको बता दूं बर्जीलियस के ही स्टूडेंट हैं फ्रेडरिक वोलर, और वोलर ने फिर 1824 में जस्ट आफ्टर वन ईयर, है ना, 1844 में, सॉरी 1824 में उन्होंने पहला एक्सपेरिमेंट किया। उन्होंने ऑक्सैलिक एसिड से, यू नो ऑक्सैलिक एसिड जो है उन्होंने सिंथेसाइज, मतलब सक्सेसफुली ही synthesize oxalic acid from cyanogen. Cyanogen, oxalic acid, you know, oxalic acid, clear, उन्होंने सक्सेसफुली इसे एक्सट्रैक्ट कर लिया साइनोजन से, साइनोजन, और यहां से चीजें ट्रिगर्ड हो गई, यहां से चीजें ट्रिगर्ड हो गई। ऑक्सैलिक एसिड जबकि एक organic compound है और साइनोजन मतलब, साइनोजन मतलब आप इसे सी एन होल ट्वाइस कह सकते हैं, तो chemically it could be like C N whole twice. ये जो है एक इनऑर्गेनिक है, इनऑर्गेनिक compound है, क्लियर, इनऑर्गेनिक compound. तो यहां पर से चीजें थोड़ी ट्रिगर होने लगी, मतलब आप ये कह सकते हैं थ्योरी ऑफ विटलिज्म यहां पर से अब मतलब उसका डिग्रेडेशन शुरू हो गया।
मजा तो तब आया जब 18 जस्ट 4 साल के बाद, है ना, इन 1828 में, है ना, आफ्टर 24, 1828 में वोलर ने दूसरे एक्सपेरिमेंट कर दिखाए। उन्होंने मतलब what he has done actually, he has done another more critical experiment which actually changed the definition of organic chemistry. What he has done, let me show you. Just watch over here. उन्होंने क्या किया, यहां तक उन्होंने क्या किया कि पोटेशियम साइनाइड, है ना, KCNO, पोटेशियम साइनाइड, उन्होंने रिएक्शन करवाया अमोनियम साइनाइड को, sorry ammonium sulphate, and then उन्होंने इससे जो बनाया that product was ammonium cyanide, NH4CNO, clear, NH4CNO। अभी बहुत इस चीज को अगर, अगर आप देखेंगे तो ये बना, ये चीजें जो है एक इनऑर्गेनिक है, ऑफ कोर्स इनऑर्गेनिक है, इनऑर्गेनिक इसका ये मतलब है कि नेचुरली इनऑर्गेनिक, अ, एग्जिस्ट करता नहीं, बस हमें उसे प्रिपेयर करवाना होता है। हम आपको अलग-अलग वे बता देंगे कि आप भी इसे कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं। पोटेशियम साइनाइड, मैं इसे potassium cyanide and ammonium sulphate, है ना, ही यूज्ड एक्चुअली उसने इसे, uh, just above the room temperature से हीट किया। मॉलिक्यूलर रीअरेंजमेंट्स हुए, molecular you can say, uh, the reactions go undergoes isomeric changes. He found that कि एक नया कंपाउंड बन रहा है, है ना, दैट इज, uh, uh, वापस इसको रीहीट किया गया। रीहीट करने के बाद उन्हें जो मिला दैट वाज यूरिया, और यूरिया एक organic compound है, लाइक, uh, what is N H two C O N H two. किसी और तरीके से भी इसको मतलब एक्सप्लेन किया जा सकता है, बट तो ये उन्हें यूरिया एक organic compound मिल गया उन्हें। ये जो एक्सट्रैक्शन था एक इनऑर्गेनिक सोर्स से organic compound बनाना, it is you know it was completely trigger और completely you know, uh, shoot actually, uh, directly to the head of theory of vitalism. Finally यहां पर से ये डेफिनेशन जो है कंप्लीटली डीवैलिड हो गया। चीजें वो वहां पर से जो उनका जो था कि एक लिविंग सोर्सेस में जो ऑर्गेनिक है तो ही हम इसे डिफाइन कर सकते हैं, वही एक वे है organic compound को और, और उससे रिलेटेड Organic Chemistry को डिफाइन कर पाना। यहाँ से ये चीज़ कंप्लीटली प्रैक्टिकली ये प्रूफ हो गया और वो चीज़ें वहाँ से कंप्लीटली डिनाई हो गई। मतलब डेफिनेशन धीरे-धीरे टाइम के साथ बदलता गया।
अब मैं, जैसा कि मैंने आपसे कहा कि आ, हम कैसे, अगर आपको सपोज के अब अभी अगर आपको अमोनियम साइनाइड मिल जाए तो सिंपली आप क्या कर सकते हैं, सिंपली आप इसे आ, हीट कर देंगे, हीट करने के बाद आपको यूरिया मिल जाएगा, यही होगा। और अभी वोलर ने भी यही किया। तो क्वेश्चन है कि सर आपको मतलब हमें और आपको ये अमोनियम साइनाइड कैसे कैसे मिल सकता है, तो मैं आपको दो तीन ओवरव्यू दे दूं, depending on the availability of resources. Like suppose कि अगर आपको अमोनियम सल्फेट है आपके पास, है ना, जैसा कि अभी हमने देखा अमोनियम सल्फेट है, इसे आप पोटेशियम साइनाइड से रिएक्शन करवा दीजिए K C N O, so you will get that. ठीक है, बस हर एक रिएक्शंस में ये चूंकि एंडोथर्मिक है, ना भूलें आप। सो हियर इट इज। ये दूसरा, अगर आपको इसमें जो आपको अमोनियम साइनाइड में मिल जाएंगे टू, और इस केस में आपको एक प्लस कंपाउंड क्या मिल जाएगा, potassium sulphate K two S O four भी मिल जाएगा। सिमिलरली अगर हमारे पास अगर लेड सल्फेट भी, ये लेड साइनाइड भी हो और अमोनियम हाइड्रोक्साइड हो तो भी हम आ, ये कंपाउंड हमें मिल जाएगा फॉलोड बाय लेड हाइड्रोक्साइड। इसके साथ हमें एक लेड हाइड्रोक्साइड भी मिल जाएगा। इसके साथ वापस हीट करना होगा। इन द सेम वे अगर हमारे पास और क्या होना चाहिए, हाँ अगर अमोनियम क्लोराइड रह जाए हमारे पास और फिर वापस उसे पोटेशियम साइनाइड से अगर हम रिएक्शन करवा दें के सी एन ओ से, so heat, even after heating you will get what, ये अमोनियम साइनाइड तो मिलेगा ही, साथ में क्या मिलेगा, potassium chloride, yes potassium chloride भी मिलेगा। फाइनली चूंकि हमें जो चाहिए वो मिल रहा है, क्योंकि हमें पता है इसे वापस से अगर हमने रीहीट किया तो रीहीट का जो रिजल्ट होगा वो एक organic compound होगा। मजा तो तब है, अभी वोलर का ये टॉपिक अभी ओवर सही से हुआ भी नहीं था कि 1845 में कोल्बे ने किया, फिर बैथोलॉट ने किया। कोल्बे ने <clears throat> जो एसिटिक एसिड बनाया था 1845 में, मतलब इनके बाद 1845 में आ, कोल्बे आ गए, क्लियर। उन्होंने फिर इस चीज़ को बताया कि नहीं आ, मतलब हम इनऑर्गेनिक सोर्सेज से organic compound भी एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। 1845 के बाद फिर 1856 में बर्थलॉट, है ना, वो उन्होंने भी बहुत सारे एक्सपेरिमेंट, उन्होंने मीथेन, है ना, मीथेन इनऑर्गेनिक सोर्सेज से ले लिया, है ना। So these all the things actually completely contradicts the theory of vitalism.
खैर <clears throat> अगर मैं कोल्बे की थ्योरी को बताऊं तो उन्होंने क्या किया था, सिंपल उन्होंने कार्बन और हाइड्रोजन गैस को इलेक्ट्रीफाइड किया, मतलब इलेक्ट्रिक आर्क यूज किया उन्होंने। He has used electric arc and then he converted it is an acetylene, triple bonded CH, which is what? Acetylene. और फिर उससे एक dehydrating agent, dilute S two S O four sulphuric acid उन्होंने यूज किया, ठीक है। और फिर, uh, in the presence of H G S O four and finally he get acetaldehyde. Uh, what is formula? हाँ, uh, acetaldehyde C H three C H O, जो उन्हें यहाँ से एसिटल एल्डिहाइड मिल गया उन्हें। और फर्दर अगर इससे ऑक्सीडाइज किया जाए, इस एसिटल एल्डिहाइड को अगर आप ऑक्सीडेशन करते हैं तो thereafter you will get acetic acid which is what? C H three C double O H, acetic acid. तो मतलब यूं कह सकते हैं कि एक चीज किसी ने दिया और उसके काउंटर में बहुत सारे लोग खड़े हो गए थ्योरी ऑफ विटालिज्म के। It was not mean to के यार बर्जिलियस ने रॉन्ग कह दिया, उसकी थ्योरी फ्लॉप हुई। इट वाज ओनली कि प्रैक्टिकली ये पॉसिबल है और इस चीज को किया जा सकता है। तो ये एक वेल और एडवांस्ड और प्रैक्टिकली ट्रूथ वे है चीजों को डिफाइन करने का। होप सो कि यहाँ तक चीजें तो बहुत क्लियर हो गई होंगी कि किस तरह Organic Chemistry डिफाइन होना है, किस तरह चीजें बदली टाइम के साथ due to course of time. इस तरह you can say that the theory of vitalism and the definition of organic chemistry actually lost its meaning. अब हम आते हैं कि Organic Chemistry में एक्चुअल में है क्या। Organic chemistry I said, not organic compound. Organic chemistry क्या है? It is a you can say scientific, uh, you know, scientific study of carbon based compound. और सरप्राइज तो ऐसा है लवाइजर और लैमरी के फेवर में कि, uh, you can say most of the carbon compounds have been found to be present in the living organism. That was completely you know amazing कि ये चीजें किसी के फेवर में है, किसी चीज के, ये, uh, of course I must say it's surprise. खैर अगर मैं थ्योरी को बताऊं कि तो फिर सर Organic Chemistry है क्या, at the end what is organic chemistry and what organic compound is. So simply we can say there is no official true definition of an organic compound.
कुछ लोग कहते हैं कि अरे कार्बन हाइड्रोजन अगर कोई भी कंपाउंड है जिसमें कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड है तो वो Organic Chemistry है। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम देखें तो यूरिया जो अभी हमने देखा है ना, N S two C O N S two, urea, urea देख लीजिए आप, और क्या देख लेंगे, ऑक्सैलिक एसिड देख लीजिए, क्लियर। यूरिया और ऑक्सैलिक एसिड को देखा जाए तो ऑक्सैलिक एसिड मतलब C double O H two whole twice, या फिर आप इसे ऐसे भी कह सकते हैं C two H two O four, clear. और यूरिया अभी आपने देखा N S two C O N S two. तो अगर आप देखें तो इसमें कार्बन के साथ हाइड्रोजन का डायरेक्टली कोई बॉन्डेशन है नहीं, है ना। इवन ये इस हिसाब से तो ये तो organic compound हुए नहीं, लेकिन आईयूपीएसी की ब्लू बुक जो है, आईयूपीएसी की जो ब्लू बुक है वो बताती है, उन्होंने क्लियरली ऑफिशियली इस ब्लू बुक में मेंशन किया है कि urea and oxalic acid is a organic compound. तो इस वजह से मैं कह रहा हूं ऑफिशियली कोई ट्रू डेफिनेशन अभी तक इंट्रोड्यूस नहीं हुआ है। दूसरी तरफ कुछ लोग कहते हैं कि कार्बन और कार्बन मतलब बॉन्ड रहा तो Organic Chemistry मतलब organic compound होगा, लेकिन फिर एक कॉन्ट्राडिक्ट है, लाइक, मीथेन को देख लीजिए, कार्बन के साथ चार हाइड्रोजन बॉन्ड है, कार्बन के साथ टेट्राक्लोराइड है सी सी एल फोर, ये organic compound है, इवन आफ्टर कि इसमें कार्बन कार्बन बॉन्ड नहीं है। तो another flop, you can say, not flop, another way to define the organic chemistry. कुछ, कुछ केमिस्ट्री का ऐसा मानना है और कुछ रेफरेंस से ऐसा लिया गया है कि जो भी कंपाउंड जिसमें carbon as a primary constituent हो वो Organic Chemistry है, या organic compound, Organic Chemistry में उसे स्टडी किया जाना है और वो कंपाउंड organic compound है। तो बट ये जरूरी नहीं है कि जिसमें भी कार्बन होगा वो organic compound होगा। You can say the compound whichever contains carbon as a constituent may not be regarded as an organic compound. Like देखो लो ना, अलॉय जो है हमारे घर में, जो स्टील की मैं बात कर रहा हूं, इसमें कार्बन की कंपोजिशंस हैं, ये बात और है कि ये कंपोजिशन बहुत कम है, बट क्या आप स्टील को organic compound कहेंगे? बिल्कुल नहीं। दूसरे gases like carbon monoxide, carbon dioxide जो ग्रीन हाउस गैसेस हैं वो भी कार्बनिक कंपाउंड में नहीं आते हैं। बहुत सारे कार्बोनेट्स हैं, metal carbonates, carbonyl, simple oxide, cyanides, कुछ ऐसे जो छोटे हैं, इवन कार्बन के ही कुछ एलोट्रोप्स हैं जो कि कार्बन कंपाउंड्स में नहीं आते हैं। अमेजिंग है ना? इसलिए मैं आपको बार-बार ये ट्रिगर कर रहा हूं, एक फैक्ट बता रहा हूं कि ऑफिशियली कोई ऐसा ट्रू डेफिनेशन नहीं है। हाँ, लेकिन कंसेप्चुअली आप इसे कैसे बता सकते हैं? आप कंसेप्चुअली अगर हम बात कहेंगे कि कैसे डिफाइन किया जा सकता है, तो आप इसे कह सकते हैं, फर्स्ट पॉइंट आई सजेस्ट कि most of carbon Most of compound containing carbon, this is, and the compounds containing carbon mostly are organic compound. एक तो ये तरीका है, आप इसे ऐसे कह सकते हैं। दूसरा आप ये कह सकते हैं कि most of compounds having carbon hydrogen bond is also, uh, falls under the categories of carbonic compound. ये मोस्ट ऑफ कह सकते हैं आप। तो यहां से चीजें शायद क्लियर हो गई होंगी कि Organic Chemistry कहां से आया, किस तरह आया, टाइम के साथ साथ ये किस तरह से प्यूरिफाई होता गया और आज के डेट में आपके सामने ये किस तरह है। होप सो कि Organic Chemistry और organic compound, organic compound क्या होते हैं और Organic Chemistry में हम किस टाइप के कंपाउंड की स्टडी कर रहे हैं, ये आप समझ पा रहे होंगे। नेक्स्ट वीडियो में ये जर्नी जो है Organic Chemistry का, मतलब GOC general organic chemistry, continue रहे।